चलिए दोस्तों, इस क्लास में हम बात करने वाले हैं टूल बॉक्स के अंतर्गत Crop and Knife Tool की। हमने बात कर ली है कुछ टूल्स और उसके बाद हम अभी बात करने वाले हैं अगला टूल जिसका नाम है Crop और Knife Tool. चलिए यहाँ पे हम देखते हैं Crop टूल को। सबसे पहला जो टूल है यहाँ पे इस ऑप्शन में, इसके फ्लाई आउट के अंतर्गत एक Crop टूल ही है, जिसको क्लिक करने पे हमको पता चलता है कि हम यहाँ पे जो पेज है, मान लो हमारे पास में यहाँ पे उदाहरण के लिए हमने रेक्टेंगल बना लिए, इलिप्स बना लिए, ठीक है। इसके साथ ही हम इसमें कर लेते हैं कलर, ये कर लिए हमने कलर, इसमें भी हम कर लेते हैं कलर, ठीक है। अब हम चाहते हैं इसमें से कौन सा भाग रखना है, कौन सा भाग रखना है, उसके लिए हम क्या करेंगे, Crop टूल का उपयोग करेंगे। तो जो भाग रखना है उसको आप क्या कर लो, सेलेक्ट कर लो। इस प्रकार से हमने जो भाग रखना है उसको कर लिए सेलेक्ट। इन पॉइंट्स को भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ऊपर आपको एक्स वाई पोजीशन साइज़ भी दिख रहा है, डिग्री भी दिख रही है, तो दोनों चीज़ें आप मेंटेन कर सकते हैं। जैसे ही आपने ये सिलेक्ट करे हैं तो देखिए कॉर्नर पे आपको दो बटन आ चुके हैं, क्लियर, इसका मतलब जो हमने सिलेक्शन करे हैं वो हट जाएगा, और Crop का मतलब जो सिलेक्शन करे वो Crop हो जाएगा। इसके लिए आप बीच में भी डबल क्लिक कर सकते हैं, जो भाग आपने सेलेक्ट किए हो उसके बीच में आप डबल क्लिक करो तो देखिए उतना ही भाग बचेगा। उसके लिए आपको देखिए सेलेक्ट करना होगा। हमने सेलेक्ट क्या किए थे, ये सेलेक्ट नहीं था, हम पहले कर लेते हैं दोनों को सेलेक्ट। ये हमने दोनों को सेलेक्ट करें। उसके बाद हम क्या करेंगे, Crop टूल में जाएंगे और Crop टूल में जाने के बाद देखिए हमने इतना भाग सेलेक्ट करे और बीच में डबल क्लिक करे तो देखिए जो भाग सेलेक्टेड थे उतने ही भाग में हमने जितना Crop टूल के माध्यम से सेलेक्ट किया और डबल क्लिक करें तो सिर्फ उतना ही भाग बचा। ये काम हम किसके माध्यम से भी कर सकते हैं। मान लो हमने ये सेलेक्ट किया इतना और सेलेक्ट करने के बाद हमने इसको Crop कर ली, तो Crop करे तो ये भाग बच गया। तो इसका मतलब जितना भाग आप काटना चाहते हैं उसको आप आउटसाइड में रहने दें और जितना भाग बचाना चाहते हैं उसको इनसाइड में रहने दें। तो इससे आपका Crop टूल यहाँ पर काम कर लेगा। तो कभी भी इसका उपयोग जो है ऐसे ही छोटे मतलब बड़े भाग को छोटे भाग जितना भाग रखना चाहते हैं उतने भाग को आप मेंटेन यहाँ कर सकते हैं, ठीक है। अलग-अलग भी इस प्रकार से देखिए, क्योंकि जब ये कट जाते हैं तो इनकी बॉर्डर की तो कोई ज़रूरत ही नहीं रहती, तो बॉर्डर अलग हो गई, तो शेप अलग हो जाता है, बॉर्डर अलग हो जाती है। तो इस प्रकार आप इसको मेंटेन कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई Crop टूल की। चलिए अब बात करते हैं Knife Tool की। तो Knife Tool का उपयोग क्या होता है, उदाहरण के लिए हमने एक बनाए, क्या ये बनाए हमने एक सर्कल, इलिप्स बनाए और इलिप्स में हम कर देते हैं कलर। नॉर्मली कलर करो या ना करो बात एक ही है, अभी हम रहने देते हैं कलर। उसके बाद हम चलते हैं Crop टूल के अंतर्गत Knife Tool में, और Knife Tool का उपयोग क्या होता है, जैसे ये पॉइंट है, ये पॉइंट से ये पॉइंट तक अगर हमको काटना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ड्रॉ करेंगे और यहाँ लाकर हम छोड़ देंगे, ठीक है। जब हम यहाँ लाकर छोड़ देंगे और हम जो पिक टूल है, पिक टूल के माध्यम से सेलेक्ट करेंगे, देखिए ऊपर वाला भाग अलग हो गया और नीचे वाला भाग अलग हो गया। किसके माध्यम से करें ये, Knife Tool. नाइफ मतलब होता है एक प्रकार से चाकू का काम करेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम एक भाग को रख लेते हैं और ऊपर वाले भाग को यहाँ नहीं, मतलब नीचे वाले को हटा देते हैं, ऊपर वाले भाग को रख लेते हैं और थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं। छोटा मतलब इस प्रकार से थोड़ा सा विड्थ इसकी, हाइट इसकी कम कर देते हैं।
अब हम चलते कहाँ पे, शेप टूल में। इसका उपयोग मैं बता चुका हूँ पहले ही आपको। शेप टूल में हम बीचों बीच में यहाँ क्लिक करते हैं, देखिए ऊपर से आपको देखने को मिलेगा, बीचों बीच में आप चाहते हैं ऐसे पॉइंट बना सकते हैं। और इसमें हमने क्लिक करे, रूलर के माध्यम से हमने बना ली, रूलर है, रूलर को गाइडलाइन यानी कि ग्रिड लाइन के लिए उपयोग किया जाता है। हमने राइट क्लिक करे, ऐड कर दिए और ऐड करने के बाद इसको टू कर्व करे और टू कर्व करने के बाद इसको कर दिए स्मूथ, स्मूथ कर दिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम जो है इसको उपयोग करते हैं इस प्रकार से स्मूथ, और यहाँ पे देखिए इस प्रकार से इसको बना लेते हैं। यहाँ पे भी आप जो है इसमें काम कर सकते हैं। इसको बीच में हम जो है फिर ऐड कर लेते हैं और ऐड करने के बाद इसमें भी हम थोड़ा सा कर्व कर लेते हैं। ये देखिए इस प्रकार से आप इसको ऊपर की तरफ ऐसे बना सकते हैं। चलिए ये तो बात हो गई किसकी, Knife Tool की। Knife Tool के माध्यम से हमने काट दिए और काटने के बाद हमने जो है शेप टूल के माध्यम से एडिट भी कर लिए। तो इस प्रकार आप एडिट कर सकते हो। बीच में आप रखो और इसको कर्व कर दो। कर्व जैसे ही करे तो देखिए दोनों तरफ एरो आ गई। इसको आप ऐसे कर लो, ठीक है, ऐसे, और इसको थोड़ा सा बाहर साइड ऐसे निकाल लेते हैं। ये निकाल लिए। अब इसको कर लेते डुप्लीकेट। डुप्लीकेट करने के लिए शॉर्टकट की कंट्रोल डी है या फिर कीबोर्ड से प्लस बटन। जैसे हमने प्लस बटन दबाया और नीचे एरो के माध्यम से लेकर आ गए। देखिए एरो के माध्यम से नीचे लिया और आप ध्यान से देखोगे ऊपर प्रॉपर्टी बार में दो ऑप्शन दिख रहे हैं, एक तो मिरर हॉरिजॉन्टल और एक मिरर वर्टिकल। जैसे हमने इसको वर्टिकल करे देखिए उल्टा हो गया। उल्टा हो गया मतलब नीचे की तरफ चला गया, ठीक है। इस प्रकार से आप नीचे की तरफ ले जा सकते हैं। अब ये वाला जो कॉर्नर है, ये वाला पॉइंट है, हमको इस साइड लाना है, तो इसको हॉरिजॉन्टल टाइप में मिरर करना पड़ेगा। तो ऊपर एक और ऑप्शन है मिरर हॉरिजॉन्टली, और नीचे आप ऐसे एडजस्ट कर दो और इसमें आप कलर कर दो, क्या इसमें कलर कर दोगे आप, मान लो ब्लू कलर कर देते, और इसमें कर दो आप रेड कलर, क्या कर दो, रेड कलर। अब इसमें बीच में आप क्या लिख दोगे, पेप्सी, तो क्या बन जाएगा, पेप्सी का लोगो बन जाएगा, ठीक है। इस प्रकार पेप्सी देख लेना अभी वर्तमान में कौन सा लोगो है, तो ऐसे आप बना सकते हैं। इसको थोड़ा सा और आप ऐसे फैलाना है फैला सकते हैं, रोटेट करना है रोटेट भी कर सकते हैं। जैसे आप इसको डबल क्लिक करोगे, आ, फिर से ऐसे, ये देखिए एक बार क्लिक करो ऐसे और दोबारा क्लिक करोगे रोटेट का ऑप्शन आ गया। ऐसे आप जो है इसको रोटेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बात करें किसकी, Knife Tool की। अब Knife Tool का और उपयोग देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए Knife Tool जो है ऊपर प्रॉपर्टी बार के द्वारा भी यहाँ पे नाइफ मतलब काटता है। तो ये तो हो गया पेप्सी का लोगो। हम जो है क्या करते हैं, उदाहरण के लिए एक पिक्चर उपयोग करते हैं। पिक्चर हमको दिख रही कहाँ पे है, ये देखिए इस पिक्चर में जाओगे तो पिक्चर में हम जो है क्या करेंगे, यहाँ पे इसको हम कॉपी करते हैं सिंपल और यहाँ ले आते हैं हम हमारे पेज में, फोर्थ नंबर का जो पेज है उसमें ले आते हैं। यहाँ देखिए हमने पिक्चर लिया है, इस पिक्चर को भी हम क्या करना चाहते हैं, नाइफ यानी कि काटना चाहते हैं, ठीक है। नाइफ के माध्यम से नाइफ हमने सेलेक्ट करे तो एक तो था लाइन, टू पॉइंटी लाइन था, टू पॉइंटी लाइन मतलब जहाँ से आप ऐसे Crop कर दो तो वो जो है इस प्रकार से अलग अलग Crop हो जाती है। देखिए अलग अलग Crop हो गई, ठीक है। इसके अलावा आप जो नेक्स्ट ऑप्शन है, नेक्स्ट ऑप्शन का उपयोग देखिए यहाँ पे आप फ्री हैंड कर सकते हैं। फ्री हैंड का मतलब जैसे आप इतना भाग ऐसे गोल गोल सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप इसको जो है इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, ये देखिए आप ध्यान से देखोगे तो उतना भाग आपका अलग हो जाएगा। देखिए अलग हो गया। तो ऐसे भी आप काट सकते हैं। साथ ही आप देखोगे Knife Tool में ही अगला जो है वो है आपका बीजर। बीजर का मतलब हो जाता है कि आप अपने अनुसार शेप बना सकते हैं। देखिए इस प्रकार से आप शेप बनाकर भी काट सकते हैं। जैसे पेन टूल का उपयोग करते हैं ना, वैसे भी आप जो है इसका उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार आप जो है इसको काट सकते हैं और उतना भाग हमारा अलग निकल जाएगा। देखिए अलग हो गया। ऐसे ही आप शेप टूल का भी उपयोग कर सकते हैं, मतलब जो रेक्टेंगल है या सर्कल है उसमें भी इसका उपयोग कर सकते हैं। साथ ही ऑटो क्लोज ऑन कट ये भी है आपका ऑप्शन, हालांकि ये ज़्यादा काम के नहीं है। गैप देना है, ओवरलैप करना है, ये सारी चीज़ें हम बाद में देख लेंगे, अभी आप कॉमन चीज़ें देखते रहिए। इसके अलावा हम लिखते हैं टेक्स्ट। चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं टेक्स्ट। मान लो हमने लिखे हैं Corel Draw. चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं कोरल, और कोरल को थोड़ा सा हम कर देते हैं बड़ा, और बड़ा करके हम इसके फ़ॉन्ट में थोड़े से चेंजेस कर लेते हैं। मान लो हमने खंड फ़ॉन्ट रख लिए और खंड में भी हम रख लेते हैं थोड़े से बोल्ड। ये देखिए, अब इसको हम करना चाहते हैं नाइफ़। नाइफ़ लिए और सीधे हमने टू पॉइंटी लाइन लिए, और टू पॉइंटी लाइन लेने के बाद हम बीचों बीच से इसको जो है ऐसे ड्रैग कर देते हैं। ठीक है, और उसके बाद देखिए ऊपर वाला भाग अगर अलग हो गया, नीचे वाला भाग, ऊपर वाले भाग को भी हम जो है अपने अनुसार देखिए इस प्रकार से मैनेज कर सकते हैं। देखिए इस प्रकार से आप जो है पैटर्न बना सकते हैं, कोरल का पैटर्न बना सकते हैं। देखिए यहाँ आप कलर कर दीजिए, इसमें अलग कलर हो जाएगा और इसमें अलग कलर हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से आप जो है पैटर्न भी बना सकते हैं, किसके माध्यम से, नाइफ़ के माध्यम से। तो ये तो बात हो गई Crop टूल और Knife Tool की। I hope आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।